साल से ज्यादा समय से जारी रूस यूक्रेन की जंग का दुनिया को बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है। हिरोशिमा में हुई G-7 की बैठक में बड़े देशों के बड़े देशों ने रूस पर निशाना साधा है। आइए देखते हैं अंदर की बात में।
दुनिया के सात विकसित और अमीर देशों के समूह ग्रुप ऑफ सेवन G-7 के नेताओं ने यूक्रेन संकट को लेकर संयुक्त बयान जारी किया है। G-7 नेताओं ने रूस को निशाने पर लेते हुए कहा कि हम यूक्रेन के खिलाफ रूसी सेना के अवैध, अनुचित और अकारण युद्ध के खिलाफ एक साथ खड़े होने की अपनी प्रतिबद्धता को जाहिर करते हैं। हिरोशिमा में हो रही G-7 समिट के दौरान G-7 नेताओं ने बयान में कहा, हम कड़े शब्दों में रूस के यूएन के चार्टर का उल्लंघन करने और रूसी आक्रमण के बाकी दुनिया पर पड़े प्रभाव की निंदा करते हैं। बयान में कहा गया, हम शांति के प्रतीक हिरोशिमा से शपथ लेते हैं कि G-7 सदस्य हमारे सभी नीतिगत साधनों को जुटाएंगे और यूक्रेन के साथ मिलकर यूक्रेन में जल्द से जल्द एक व्यापक, न्यायपूर्ण और स्थायी शांति लाने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। इस बीच खबर आई है कि यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की भी जापान पहुंच रहे हैं। मंत्रालय ने बताया कि ज़ेलेंस्की रविवार को G-7 नेताओं के साथ आमने-सामने के सत्र में भाग लेंगे और G-7 नेताओं और आमंत्रित देशों के लोगों के साथ शांति और स्थिरता पर एक सत्र के अतिथि भी होंगे। Bureau report, GS.